प्रुफेस्ट जो नहीं प्रिफेस्त के साथ कंपश्टर टाइब और रुर्ले कैसे लगानी है और रणी कपश्टर के ऐसे लगाना है रणी कपश्टर का है सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करें नेक्स्ट वीडियों वाली है उसका नोटिवेशन भी आप पहुंच सके तो चलिए निट्वीर शुरू करता है है विश्वाइस आप देख सकते हैं कि यह एकटार है और इसके दो पॉइंट डि बने होते हैं यह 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 अउस्टार्ट का क्वाइटार है और जो क्रेंठ सब्सक्राइब के nya लगने है कि पैसिर की एक तार इधर लगनी होती है और एक एदर यह स्टारटं प्वाइब का मक्सूद होता है कि इसने क sweater को sorry i क crews करिये की कर देना लोता आ और ये running का पो ज होता यह इसने मेंड भाइनी होती है यह已經 see current मिलता रहेगा और compressor चलता रहेगा तो इसके बाद आती आप सोच रहे होंगे कि यह कौन सा पॉइंट है यह स्टार्टिंग का या रिनिंग का यह दोनों पॉइंट आपस में जॉइंट किये हैं रिनिंग और स्टार्टिंग का और ये इसलिए जोइट किये हैं कि इसको क्पैस्टर नहीं लगाया क्पैस्टर के बगार ले लगाई होती है ये क्पैस्टर के बगार ही कंप्रेसर को स्टार्ट देती है और इसको क्पैस्टर कैसे लगाना है ये इस वडियो में हम ये वाब को बताएंगे उसके बाद आती है ये है starting capacitor जो इस वाली relay को लगएगा को और यह पर है रनिंक पैस्ट है यह पैस्टर है यह पैस्टर लगेगा electronic लेपो इस लेपो तो कैसे लगाना है यह हम आपको अभी बताएंगे बात करते हैं कि compressor के साथ फिर ले को कैसे लगाना है तो आप देख सकते हैं यह एक पैस्टर है और इसके दो पॉइंट होते हैं क्पैस्टर के और यह रिले है यह आर रेडी आपको मैंने बताया कि यह इसके दो पॉइंट बने होते हैं और यह आपको मैं क्पैस्टर के साथ लगा के बता सकता हूं कि यह दो पॉइंट पैस्टर के और यह दो पॉइंट आपने रिले के साथ लगा देने हैं यह दोनों में से कोई भी एक उदर एक उदर दोनों साइडों में कहीं भी आप लगा सकते हैं यह एक पॉइंट इदर लगा दिया और एक पॉइंट इदर लगा दिया इस तरह से यह आप देख सकते हैं यह दो पुएंट हमने 1 ॉट कप्ऴेस्टर के मैं लगा दी यह अब कमप्रैसर के साथे शी तरह से यह को लगा देना है और यह अबर्लोड क्मप्रैसर के साथ लगाना बहुत जूरूरी होता है को ट्रिक औक लिए वर्लोड लगाना जुरूरी होता है है यह आप देख सकते हैं कि यह हमने सब पर से और अपर कामन का है और यह लेफ्ट है राइट साइड वाला पॉइंट है जो रॉनिंग का है और लेफ्ट संड वाला पॉइंट है 거야 स्टार्टिंग का तो इसी तरह से आपने मेन कनेक्शन जो देना होता है यह एक पॉइंट रॉनिंग पर और एक कामन पर यह अवरलोड कामन पर लगा है तो इसी तरह से आप देख सकते हैं कि आपने कंप्रैसर को इसी तरह से ले लगानी है और स्टार्टिंग कापैस्टर ल करते हैं यह आप देख सकते हैं यह कंप्रेसर को हमने स्टार्ट दे रिया और अवरलोड ट्रिप कर चुका है इसकी वज़ा यह है कि जो रिले हमने कंप्रेसर के साथ लगाई है वह पॉइंट नहीं छोड रही रनिंग और स्टार्टिंग का पॉइंट आपस में जुड़ा रहेगा तो वह अवरलोड कर जाएगा क्योंकि जब स्टार्टिंग का पॉइंट और रनिंग का पॉइंट आपस से अलग नहीं होंगे तो तब तक रिले कंप्रेसर को स्टार्ट नहीं देगी तो इसको आपने क्या करना है इसको आपने क्या करना है इसको आपने यहां से यह जो इसकी वायर है इसको यहां से आपने कट कर लेना है इसको आपने इस रिले की टरने यह जो इसके उपर वाल दिये हैं यह टरने लुपेटी हैं और इसको आपने कम कर देना है यह एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस 11 12 13 14 15 यह हम आप देख सकते हैं यह 15 टरने हमने इससे कम कर दी है अब इसको आपने इसी तरह से यहां लुपेट देना है यहां लगा देंगे अब इसको पैस्टर लगाएंगे और फिर इसको चक करेंगे कि यह कंपरेसर के साथ सही तरीके से चलती है या नहीं अब हम इसको दोबारा स्टार्ट करके देखते हैं कंपरेसर के साथ यह अभी ठीक चलती है कि यह अभी भी इसमें कोई कमी पेशी है यह हमने रिले की टरने कम कर दी और अब इसको हम स्टार देते हैं कंपरेसर को कि अब अब अबरलोड ट्रिप करता है कि या नहीं यह अभी भी यह कंपरेसर के साथ रिले मैच नहीं हुई तो आपने इस से अभी पहले हमने इसकी 15 टरने कम की है अब पांच टरने इसकी और कम कर देंगे यह देख सकते हैं एक दो तीन चार्ट और पांच यह पांच टरने हमने इससे और कम कर दी अब हम इसको कंपरेसर के साथ मैच करके चक करेंगे अब हमने इसकी पांच टरने और कम कर दी है अब हम इसको स्टार्ट करके देखते हैं क्या यह कंपरेसर के साथ सही ठीक से चलती है यह अभी भी कंपरेसर के साथ ठीक से नहीं चल रही एक दो तीन चार और पांच यह हमने इसकी पच्चीस टरनों को कम कर दिया है अब इसकी पच्चीस टरने हमने कम कर दी अब इसको हम बोरा स्टार्ट देखते हैं कि यह कंपरेसर को सही स्टार्ट देती है या नहीं तो यह आप देख सकते हैं जी बिल्कुल अब यह आप देख सकते हैं कि यह कंपरेसर टिप नहीं कर रहा है यह कंपरेसर के साथ रले मैच हो चूगी है यह आप देख सकते हैं कि इसके अमपेर भी 0.7 है कि सब्सक्राइब देख सकते हैं कंप्राइसर बिल्कुल चल रहा है और इसके जो अमपेर हैं वह 0.8 यह देख सकते हैं और यह कंप्राइसर भी अभी चल रहा है सब्साइब देक सकते हैं यह हमने कंप्राइसर के साथ रूंद कुले मैच हो चुकी है और यह आप देख सकते हैं यह फॉर ऑप चुलाया है तो यह जिरो पॉइंट साथ रूंक्र कंप्राइसर के साथ रिले बिल्कुल मैच है आप आपने देखा कि हमने रिले को कंप्राइसर के साथ कैसे मैच किया है अब दूसरी रिले को कंप्राइसर के साथ कैसे लगाना है यह हम इस वीडियों में सबसे जरूरी बात होती है अगर आपने कंप्रेसर को चलाया है और चलाने के बाद कंप्रेस्टर को डिस्चार्ज करना बहुत जरूरी होता है अगर आपने कंप्रेसर को कंप्रेस्टर को डिस्चार्ज नहीं किया तो बहुत ज्यादा जटका लग सकता है आपको यह देख सक करने के बगार कपैस्टर को हाथ लगाया तो बहुत ज्यादा जटका लग सकता है आप को अають कि तो अब बार करते हैं दूसरी और लियकी यह यह इसका सिंगल पॉइंट है यहाँ से आप ने इस पॉइंट को डिस्कनेक्ट करना है वाइर को इदर से यह इस वायर को हमने डिकनाट कर लिया अब इसकी टरन को एक दो टरन को खोल कर हम इस पॉइंट इस जगा के बीच से इसको वायर को पकड के लिए यहां से नगालेंगे यह देख सकते हैं यहां से हमने बाहर नकाल लिया वायर को अब इसकी पकड हो चुकी है यह अब वायर क किसी तरह हिलेगी नहीं तो इस से ये आप देख सकते हैं कि इसको भी आप ने कपैस्टर इसी तरह से लगाना है ये आपने इसको इसका नेमल उपर से साफ कर लेना है ये जो वायर वाला पॉइंट होता है जिसके उपर कोईल वेटा होता है ये कोईल वाली जो कोईल वाला जो पॉइंट होता है ये आपका मेन होता है जिस सरले का भी ये कोईल वाला पॉइंट होगा वो आपका मेन होगा तो इसी तरह से आपने कपैस्टर इस सरले को भी ऐसे ह लगाना है यहां से उतार लेते हैं अब यह हम इस को इसके साथ वाइर को जोड़ लेते हैं यह अब हम दूसरी रिले के साथ इसके कनेक्शन कर दिये यह इसके भी हमने दो पॉइंट बना लिये है एक यह मेन और एक स्टार्टिंग का तो इसी तरह से ये रियर भी कंप्राइसर के साथ ऐसे ही लगनी है और इस तरह आपने इसको कपैस्टर लगा देना है अब देख सकते हैं इसको भी हम स्टार्ट करके चेक करेंगे कि ये कंप्रेसर के साथ है ये रिले भी मैच है या नहीं में आपने इदर लगानी है और एक अवर लोड को अब हम कंप्रेसर को स्टार्ट करके चेक करते हैं ये आप देख सकते हैं ये भी रिले कंप्रेसर के साथ मैच नहीं हो रही अब हम कंप्रेसर को स्टार्ट देते हैं ये आप देख सकते हैं कंप्रेसर को स्टार्ट दिया और साइमन साथ अमपेर पर जागे कंप्रेसर का अवर लोड ट्रिप हो चुका है ये आप देख सकते है कि अवरलोड ओन चुका है या भी फौरन फिर ट्रिप हो जुका है क्यूंकि यह कमप्रेसर के साथ है रिले को ड्रे मैच नहीं तो इस रिले को भी कैसे मैच करना है यह हम आपको पिछली रिले की तरह इसकी भी ट्रने कम करके आपको प्ताएंगे कि सुगाइज आप देख सकते हैं इसकी भी हम वायर को कम करेंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोड़ा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उनिस, बीस 21, 22, 23, 24, और 25, इसकी भी हमने 25 ट्रगनों को कम कर दिया है, अब हम इसके साथ कंपरेसर को स्टार देंगे, देखेंगे कि ये भी कंपरेसर के साथ मैच हो चुकी है ये इस से लेके भी हमने 25 ट्रगनों को कम कर दिया है, अब हम कंपरेसर को स्टार देकर देखते हैं कि ये कंपरेसर के साथ मैच हो चुकी है कि ये अब हम इसको स्टार्ट करके चक करते हैं कि ये देख सकते हैं कि इसकी हमने 25 ट्रणों को कम कर दिया है और ये भी कंपरेसर के साथ मैच हो चुकी है ये आप देख सकते हैं कि ये कंपरेसर चल रहा है और इसके जो अम्पेर हैं वो जिरू पॉंट ऐट है और आप इसको हम बंद करते हैं और इसको अभी फिर स्टार्ट देते है येद देख सकते हैं ये जिरू पॉंट ऐट पे फिर कंपरेसर स्टार्ट हो चुका है तो वाइस कपैस्ट pension आप अपने इसी तरह से मैच करनी है जैसा कि मैने आपको बताया कि अगर रिले compressorikes के साथ मैच नहीं हो रही तो आपने रिले की टरनोn को कम कर लेना है और फिर चेक कर लेना है आप पहले दतरनें क कर लें फिर 15 फिर प्र बीस आप टरने कम कर करके चेक कर लियां गे और इंशालला किसा अधिर ले मैच हो जाएगी सो गाइज अब हम बात करेंगे के रनिंग कपाश्टर कंपरेसर के साथ कैसे लगाना है तो सबसे पहले हम क्प्रेस्ट को डिस्चार्ज करना है यह देखें हमने क्प्रेस्टर को डिस्चार्ज कर लिए अब हम इसको आज लगा सकते हैं अब बात करते हैं इस र्ले की यह है यह कंप्रेसर को फोरं स्टार्ट नहीं देती अकर इसके साथ कौपष्र रनिंग कपश्टर लगा तो ये compressor को फॉरन स्टार्ट करने में मदद देती है और इसके साथ आपने running capacitor लगाना है एक left side पे और एक right side पे connection इसको देना है ये आप देख सकते हैं कि ये एक point हमने right side पे लगा दिया और ये जो right side पे दो point हैं आप इसकी wire को उपर भी लगा सकते हैं हर नीचे भी ये दोनों same point होते हैं तो हम उपर ही लगा देंगे ये हमने उपर वाले point पे ही लगा दिया अब compressor के साथ आपने इसको लगा कर तो उसी तरह से main point आपने दाई तरफ लगाना है और एक point common पे अवर लोड को तो इसको भी हम स्टार्ट करके देखते हैं यह हमने compressor को स्टार्ट दे दिया यह compressor स्टार्ट हो चुका है और इसके आप अमपेर भी देख सकते हैं तेहां रनिंग क्पैस्टर लगाने से जीरो point three Ampere हो चुके हैं इस compressor के यह आप देख सकते हैं रनिंग क्पैस्टर लगाने से इसके जीरो point three Ampere हो चुके हैं अब पैस्टर उतार के आपको इसके फिर दोबारा टेस्ट करते हैं सुगाइज अब हम आपको रनिंग क्पैस्टर के बगार कंप्रेसर को स्टार्ड देकर बताएंगे कि इसके कितने इंपेर हैं यह हम रनिंग क्पैस्टर के बगार कंप्रेसर को स्टार्ड देंगे तो आप देख सकते हैं कि हम इसको यह हमने कंप्राइसर को स्टार्ट दे दिया है इसके कंप्राइसर को हमने रनी कंप्राइस्टर के बगैर स्टार्ट दिया और इसके इंपर है कि हमने बगैर कपेस्टर के कंप्रेसर को स्टार्ट दिया है और यह कंप्रेसर चल रहा है और इसके एमपेर हैं जीरो पॉइंट एड़ इसी तरह से आपने कंप्रेसर के साथ रनी कपैस्टर को लगाना है और स्टार्टिंग कपैस्टर को भी इसी तरह से लगाना है यह हमने यह देखें रिले की वायर को जाया कर दिया है और इसकी ट्रने कम करके कंप्रेसर के साथ मैच कर दी है तो दोस्तो कैसी लगी है मेरे वीडियो अगर आपको वीडियो पसंदा आ है तो इसको लाइक कर रहें कि ज्यादा से ज्यादा शेर करें और इस वीडियो के मतलए आप quea ivème स्वाल है तो मुझे वो just comment में बताएं तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नी किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ के बेले कमपर क्रिक कर रहें तागे हमारी जो भी नेक्स वीडियो आने वाली है उसको नोट्रिक्वेशन भी आप तक पहुंच सके तो इसके साथ दीजिए अबने में में मुहमद अकीद को जाज़त में नेक्स वीडियो में अला आपिस